नमस्कार आप सभी का आप सभी के अपने चैनल जै गुरुदेव उत्राखंट पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है कामना करते हैं कि आप और आपके परिजन स्वस्थ होंगे इसी कामना के साथ बढ़ते हैं आज के अद्बुत क्रमा क्यूर आज का ये अद्बुत क्रमा क्यूर बहुत बहुत प्रभावशाली होने वाला है क्यूंकि आज हम आपके लिए चार ऐसे अद्बुत कारियों का विवरण लेकर आये हैं यो कि यदि आप रोजाना प्राता काल करते हैं तो आपके जीवन में धन की विवस्ता जो है वो आजीवन बनी रहती है धन की कमी का कभी भी आपको आभास नहीं होगा तो आईए बिना समय व्यर्थ के वे बढ़ते हैं आज के अद्बुत क्रमाक की ओर तो आज के क्रमाक में जैसा मैंने आपको पूर्वत बताया कि चार हम ऐसे अद्बुत कारे आपके लिए लेकर आया हैं जो कि व्यक्तिकत रूप से मैं भी करता हूँ इन चारों कारें को यदि आप अपने जीवन में जोड़ के चलते हैं तो ये चार कारे इतने चमतकारिक हैं कि आपके जीवन में बहुत अच्छा प्रभाव तो बनाएंगे ही साथ साथ में आपको धन के लिए भी बहुत-बहुत सायता करेंगे तो आईए क्रमबद तरीके से बढ़ते हैं पहले अद्बुत कारे की ओर देखिए जो भी मैं इक कारे आज आपको बताने वाला हूँ इन कारें को आपको प्राता काल रोजाना करना है एक नियम बना लेना है कि रोज आपको ये कारे करने ही है चाहे कैसा ही मौसम हो चाहे कैसी ही विवस्ता हो क्योंकि नियमबद तरीके से अगर जो भी व्यक्ति जीवन में आगे बढ़ता है वो नियम उसके लिए बहुत कुछ करके देते हैं इसलिए ये चार कारें को नियमबद तरीके से करिएगा तो जो पहला कारे आपको करना है प्राता काल सबसे पहले अपने दिन की जो शुरुवात है वो आपने नियमित रूप से अपने जो नित्य कर्म है उनको करने के पश्चात सबसे पहला कारे आपको ये करना है कि सूर देवता का आशिरवात लेना आपको बिल्कूल नहीं भू तो इसलिए बहुत से लोग ये जानते भी हैं जोतिष में भी विश्वास रखते हैं तो जोतिष में आप सभी जानते ही है कि ग्रहों का कितना महत्व होता है इसलिए आप अपना दिन जो है वो सूरिदेवता के आशिर्वात के साथ प्रारम करें अब कार्य क्या करना है सबसे पहला कार्य आपको यही करना है कि एक तांबे के पात्र में जल भरके सूर्य देवता को अरपित करना ही है नियम बना लिजे कि इस नियम को आप कभी नहीं तोड़ेंगे इस प्रकार से आप सूर्य देवता को जब जल अरपित करते हैं उसके ग्रहों की स्थितिन हो जाते हैं City विए अपने ग्रहों की शांति के लिए सब्सक्राइब दूसरा इसके साथ एक छोंटा सब उपाय आपको और करना आपको कि जब आप सूरी देवता को जल भी अरपित कर चुके होंगे और सूरे नमसकार भी कर चुके होंगे उसके पश्चात एक कारे करना है जो कि आपको पूरे दिन भर उर्जा से सराबोर कर देगा कार्य यह है कि आपको कुछ शणों के लिए सूरी देवता के समक्ष आखें मूंद कर सूरी देवता की जो उर्जा है उनकी जो रोशनी है उसको अपने चेहरे पर अनुभव करना है इसको आपको कुछ देर के लिए करना है जब तक आप इसको वेहन कर सकते हैं तो ऐसा आप प्रती दिन करें और मैं आपको बता दूँ कि सूरी देवता की जो उर्जा है वो जब आपके चहरे पर आपके मुख के तेज पर पड़ती है तो आपका पूरा दिन आपको उर्जात्मक रखती है तो ये हो गया पहला उपाई इसको नियमित रूप से आप करके देखेगा आप मुझे कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट करके बताईगा कि आपके जीवन में कितना परिवर्टन आया बहुत सटी कुपाई मैंने आपको बताया है सूरी दिवता का आशिरवाद लेके अपने दिन की शुरुवाद जो लोग करते हैं उनके जीवन में चोटा सा नियम और आप बना लें जैसे कि श्री महराज जी भी इस नियम को करते हैं कि महराज जी सदयव राम राम का जो लेखन है वो अवश्य करते हैं इसको इस कारे को मैंने भी महराज जी से ही सीखा है और अपने जीवन में मैंने भी राम राम का जो लेखन है उसको मै बहुत नियमित रूप से करता हूँ तो आप एक कारे कर सकते हैं कि अपने साथ एक छोटी सी पुस्तिका आप ले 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 डाइरी आदी ले सकते हैं उसको आप उसमें राम राम का लेखन तो आप करिए ही करिए जब भी आपको समय मिलता है इसलिए इसको आप अपने साथ अपने कारे शेत्र पर भी ले कर जा सकते हैं चोटी सी एक पुस्तिका बना ले जो कि आप अपनी जेबादी में रख सकते हैं और जहां पर भी आपको समय मिलता है जितना भी समय मिलता है राम राम के लेखन का करम बना कर चले ये इतना चमतकारिक उपाय है क्योंकि स्वैम श्री महराज जी बोलते हैं कि श्री राम जी का जो नाम है वो श्रिष्टी का सबसे बड़ा महामंत्र है और इस महामंत्र के साथ आप अपने जीवन में जब इसको जोड़ के चलते हैं इसका नियमित रूप से अभ्यास करते है तो आपके जीवन में आपको इतने लाब इसके मिलेंगे आपको स्वास्त का लाब मिलेगा मानसिक परिशानियों का लाब मिलेगा इसके अलावा आपके जीवन में कोई अटकलें चले आ रही हैं कोई परिशानियां चले आ रही हैं काफी लंबे समय से जिसका आपको हल नह देखने को मिलेगा तो अनंत लाव हैं इस उपाय के और स्वैम श्री महराज जी अगर इसको आपको बताते हैं और आप महराज जी में अपनी अटूट आस्था रखते हैं आपको ये नियम अवश्य बनाना ही चाहिए राम राम का लेखन आज से अभी से आप शुरू कर चाहिए प्राताकालिन लेखन का कारे करने के बाद पुस्तिका को आप अपने कारिशेत्र पर भी लेकर जा सकते हैं अब बात करते हैं तीसरे उस कारे के जो आपको करना चाहिए अब जो ये तीसरा उपाय में आपको बताने वाला हूँ ये इतना चमतकारिक उपाय है कि अ तब से ही आपको इसका अनुभव होना बहुत ही आसानी से ग्यात हो जाएगा अब उपाय क्या है देखे गायत्री मंत्र के विशे में आपने अवशे सुना होगा गायत्री मंत्र इतना सिद्ध मंत्र है कि अगर आप गायत्री मंत्र का अपने जीवन में उप्योग करते हैं इसका अभ्यास करते हैं तो सबसे ज़्यादा लाव आपको किस चीज में होता है कि अगर किसी व्यक्ति को जीवन में मार्दर्शन की कमी आ रही हो जिनके जीवन में अभी तक गुरु का आगमन नहीं हुआ हो ऐसे अनन्य भक्तों को ऐसे अनन्य साधकों को श्री गायतरी मंत्र का जो है अभ्यास नियमित रूप से करना चाहिए अचा इस मंत्र को पढ़ने का जो तरीका है वो क्या है कि प्राता कालिन स्नानादी के बाद में जब भी आप अपने इश्वर की पूजा अर्चना करते हैं उसके पशात आप श्री गायतरी मंत्र का जाब कर सकते हैं श्री गायतरी मंत्र के इस अभ्यास से आप अपने जीवन में जो सच्चा मारदर्षन है, जो सटीक मारदर्षन है उसको प्राप्त कर सकते हैं, जिन लोगों की एकागरिता में बड़ी कमी आती है, जैसे कई लोग ऐसे होते हैं जो की जीवन में करना तो बहुत कुछ चाते हैं, लेकिन उनका जो मानसिक संतुलन है जो एक जगर पर ठ ठीक से नहीं रह पाता जिनको एकागरता की बहुत कमी आती है उनकी एकागरता में बहुत बहुत वृद्धी हो जाती है जो कि गायतरी मंतर से इसके अभ्यास करने से आपको प्राप्थ हो सकती है इसके अलावा चातरों के लिए सबसे ज्यादा सटीक ये एक ऐसा उपाय है अगर चातर जन गायतरी मंतर का नियमित रूप से अभ्यास करते हैं अपने जीवन में इसका पाट करते हैं तो उससे आपको बहुत सारे लाब हो सकते हैं जैसे कि आप मान लेजिए परिक्षा आदी में आपका एकागरता की कमी आती है पढ़ते बहुत हैं लेकिन आपके जो अंक हैं वो उतने नहीं आपाते जिस फल्सोरूप में आप पढ़ाई करते हैं तो उससे आपको बहुत लाब बिलेगा जब आप गायतरी मंतर का अभ्यास करते हैं तो चातरों की जो एकागरता है उसमें बहुत वृद्धी होगी एकागरता में वृद्धी होगी तो जो आप पड़ते हैं, जितना भी आप जानते हैं, जितना भी आप सीकते हैं उतना ही आप परिक्षादी में लिख कर भी आएंगे, उतने ही उसी फलसोरूप में आपको अच्छे अंकों की प्राप्ती भी होगी और जीवन में सफल व्यक्तित्व प्राप्त करेंगे. तो यह है गायत्री मंतर की अद्बुत शक्ती अब बात कर लेते हैं चौथे और अंतिम कारे की जो की आपको प्राता काल अवश्य करना चाहिए अब देखे चौथा यह जो कारे है यह क्या कारे मैं आपको बताता हूँ देखे प्राता कालिन उठकर जब आप सनानादी कारे से निवरत हो जाते हैं उस समय आपको एक स्वास्तिक चिन्न को अपने घर के मुख्य द्वारे स्थान पर अंकित करना है जी हाँ स्वास्तिक का जो चिन्न है हमारे धर्म शास्त्रों में स्वास्तिक के चिन्न को श्री ओम के चिन्न को सबसे पवित्र बताये गया है और सबसे ज्यादा साकारत्मक उर्जा को यह आकरशित करते हैं चिन्न जो होते हैं चिन्नों का हमारे सनातन धर्म में बहुत बहुत महतु है तो आपको क्या कारी करना है कि आप लाल चंदन से या सिंदूरादी से अपने घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक के चिन्न को अंकित करें और अंकित करने के बाद जैसे आज आपने द्वार पर इसका अंकन कर लि उसके बाद आप एक चीज का ध्यान रखेंगे कि स्वास्तिक चिन्न को आप एक तरह से पूजा विदी विधान में भी शामिल कर सकते हैं इस चिन्न को आपका जहां पर भी मंदेश्थान है वहां पर भी आप इस चिन्न की स्थापना करें और इसकी जैसे आप अपने समरिद्धी और जो भी आपको धन से संबंदित कष्ट अब तक जीवन में चल रहे थे वो सारे कष्टों से आपको मुक्ति दिलाते हैं आपके जीवन में कोई कर्ज की स्तिती चल रही है तो कर्ज की स्तिती से आपको बाहर निकालते हैं और साथ साथ आपके जीवन में आपको अवश्य करना चाहिए इन चारों उपायों से आप देख पाएंगे कि जीवन में अब तक जो परिशानिया चल रही थी उन परिशानियों से आपको पूरी तरह से निजात मिलने वाली है और इसी प्रकार से इसको नियंबत तरीके से अगर आप आजीवन के लिए अप पाये होंगे इसी कामना के साथ अब समय आगया है विदा लेने का विदा लेने से पूर्व समय है प्रात्ना का यही मैं प्रात्ना करना चाहूंगा कि श्री महराजी सभी को सदबुद्धी प्रदान करें सभी को सनमत्ती प्रदान करें इस संपूर्ण श्रिष्टी का इस स